नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हर जो स्टेट की जो गवर्नमेंट है यानी कि सरकारें हैं, अपने अपने लेवल पर पॉल्यूशन को कम करने की कोशिश कर रही हैं। सभी लोग और सभी सरकारें ये जानती हैं कि बिना ऑक्सीजन के जो है मानव जीवन संभव नहीं है धरती पर, और इसी ऑक्सीजन में दिनों दिन जहर जो है घुलता जा रहा है पॉल्यूशन के द्वारा, गाड़ियों के द्वारा और बाकी अन्य इंडस्ट्रीज के द्वारा। तो सभी सरकारें कोशिश कर रही हैं कि ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाए जाएं। तो किसी स्टेट में जो है सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल पे Subsidy दी जा रही है। इसी तरीके से कोई स्टेट ऐसा है जो कि 10 से 15 साल पुराने जो पेट्रोल और डीजल के वाहन है उन पे रोक लगाई जा रही है, उनको एक्सपायर किया जा रहा है। तो दोस्तों, सभी सरकारें अपने अपने लेवल पर अपना बेस्ट कर रही हैं, जिसमें से अब एक प्रदेश की सरकार ने जो आ, Subsidy मिलती है उसको भी कर दिया है लागू, और साथ ही साथ रोड टैक्स के ऊपर भी छूट दे दी है इलेक्ट्रिक व्हीकल पर। तो दोस्तों, ये रोड टैक्स पे कितनी छूट मिलेगी, इलेक्ट्रिक व्हीकल पर Subsidy कितनी दी जाएगी, जिसमें कि two wheeler, three wheeler, four wheeler, electric कारें, हाइब्रिड कारें सभी शामिल हैं। तो किस पर कितनी कितनी छूट मिलेगी ये मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा क्योंकि काफी इंटरेस्टिंग वीडियो है, आपकी जानकारी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं। तो शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा, चैनल अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिएगा, अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर लीजिएगा, इसी के साथ साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। इसी के साथ मैंने एक telegram Channel भी बनाया है जिस पर मैं बहुत सारी ऐसी चीजें अपडेट करता रहता हूं जो यूट्यूब पर नहीं बताई जा सकती या यूट्यूब पर नहीं शेयर की जा सकती। तो देखिए, अभी तक क्या है कि पेट्रोल गाड़ियां जो है 10 से 15 साल तक ही इनकी लाइफ होती है। इसके बाद आपको ना चाहते हुए भी, चाहे आपकी गाड़ी की कंडीशन कितनी भी अच्छी है, इनको स्क्रैप सेंटर भेजना ही पड़ता है, यानी कि कबाड़ा करवाना ही पड़ता है। अब ये लागू हो चुका है, तो अब इंप्लीमेंट हो चुका है। आप कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदेंगे उत्तर प्रदेश में जिसमें आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की Subsidy के साथ साथ रोड टैक्स पर भी छूट दी जाएगी, और ये कितनी छूट होगी ये मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो व्हीकल उत्तर प्रदेश में ही निर्मित हुए हैं, यानी कि UP में ही बने हैं, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट उत्तर प्रदेश में था कंपनी का अगर, तो ऐसे व्हीकल पर 5 साल के लिए रजिस्ट्रेशन फीस मुफ्त कर दी जाएगी, यानी कि निःशुल्क कर दी जाएगी। इस पर किसी भी तरीके का रजिस्ट्रेशन चार्जेस नहीं लगेंगे। इसी तरीके से अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल उत्तर प्रदेश से बाहर किसी अन्य राज्य में बना है तो उस पर 3 साल के लिए रजिस्ट्रेशन फीस पर माफ की जाएगी, यानी कि 3 साल तक कोई भी रोड टैक्स और रजिस्ट्रेशन फीस नहीं देना पड़ेगा आपको अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल पर। हालांकि देखिए, ये तो अभी लिमिटेशंस लगाई गई है कि तीन साल और पांच साल पर आने वाले पांच साल के बाद, तीन सालों के बाद इसको निश्चित तौर पर बढ़ाया जाएगा, क्योंकि सरकार भी चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल को अपनाएं ताकि पॉल्यूशन को कम किया जा सके। इतनी जो गंभीर लेवल पर, यानी कि एक्यूआई आप देखेंगे 500, 550, 600 तक पहुंच जाता है, जस्ट because कि उसमें 35% का योगदान जो होता है वो इलेक्ट्रिक गाड़ियों का ना होकर के पेट्रोल और डीजल व्हीकल्स का होता है। तो ये 35% वही अगर जो पॉल्यूशन है ये कम करना है तो हमें ज्यादा से ज्यादा निर्भरता को कम करना होगा डीजल और पेट्रोल गाड़ियों के ऊपर से। तो दोस्तों, ये जो Subsidy पाने वाले जो व्हीकल होंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्या है ये भी सुन लीजिए। इसमें electric vehicle, hybrid electric vehicle और फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल भी रहेंगे। अब देखिए, हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल तो आपको पता है कि जो इलेक्ट्रिक से भी चलते हैं और दूसरे फ्यूल से भी ऑपरेट होते हैं। इसी के साथ फ्यूल सेल जो इलेक्ट्रिक व्हीकल हैं वो हाइड्रोजन प्लस इलेक्ट्रिक होते हैं, यानी कि फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी के साथ रन करते हैं, उन पर भी ये डिस्काउंट दिया जाएगा, ये जो फीस है उन पर भी माफ की जाएगी। इसमें सभी तरह के two wheeler, three wheeler, four wheeler और अन्य जितने भी कमर्शियल व्हीकल होंगे जो कि बड़े-बड़े ट्रक्स होंगे, अगर वो फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी से चल रहे हैं या इलेक्ट्रिक पे चल रहे हैं तो उन पे भी छूट दी जाएगी उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। तो अभी मैं आपको बता देता हूं कि जो 10 लाख रुपए से ऊपर है जिन भी इलेक्ट्रिक व्हीकल की कीमत, उस पर 10% के हिसाब से रोड टैक्स लिया जाता है। इसी तरीके से 8 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए जिन इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो प्राइस है, मूल्य है, उन पर 8% के हिसाब से रोड टैक्स चार्ज किया जाता है। और 8 लाख रुपए से नीचे के जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल है, जिसमें ई रिक्शा भी आ गया, टू व्हीलर भी आ गए और अन्य हैचबैक कार्स हैं जैसे कि वो भी आ गई, जिनकी कीमत 8 लाख रुपए से कम है, उन पर 7% जो रोड टैक्स लगता है वो माफ कर दिया जाएगा। तो दोस्तों देखिए, ये नई गाड़ियों पे तो है ही लागू, इसी के साथ साथ जिन्होंने 14 अक्टूबर 2022 के बाद कोई भी व्हीकल लिया है उत्तर प्रदेश में, कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल 2022 14 अक्टूबर के बाद अगर खरीदा गया है और उस पर रोड टैक्स अगर पे कर दिया गया है तो वो रोड टैक्स भी आपके अकाउंट में ऑटोमेटिकली आ जाएगा। यानी कि इस पर आपको किसी भी प्रकार का अपनी तरफ से प्रयास करने की आवश्यकता नहीं है, कंपनी और सरकार इसको अपने आप आपके अकाउंट में क्रेडिट करेगी। इसी तरीके से बताना चाहूंगा कि अब जो व्हीकल टू व्हीलर्स होंगे, जो शुरू के 2 लाख टू व्हीलर मैन्युफैक्चर हुए हैं, इस Subsidy को लागू होने के बाद जो उत्तर प्रदेश में खरीदे जाएंगे उन पर पांच हजार रुपए प्रति वाहन के हिसाब से, यानी कि प्रति स्कूटर कह लीजिए या टू व्हीलर कह लीजिए, प्रति टू व्हीलर आपको ये मिलेंगे Subsidy के तौर पर। मतलब रोड टैक्स और रजिस्ट्रेशन फीस पर तो छूट मिलेगी ही, साथ ही साथ ये Subsidy भी आपको पांच हजार रुपए की पहले दो लाख जो वाहन बिकेंगे उत्तर प्रदेश में टू व्हीलर, उन पर दी जाएगी। इसी के साथ साथ पहले पचास हजार जो थ्री व्हीलर यानी कि तिपहिया वाहन उत्तर प्रदेश में इलेक्ट्रिक अगर खरीदे जाएंगे तो उस पर बारह हजार रुपए की Subsidy मिलेगी। और इसी के साथ पच्चीस हजार जो इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर अगर उत्तर प्रदेश में खरीदे जाते हैं, जो पहले पच्चीस हजार खरीदे जाएंगे, उन पर मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का डिस्काउंट यानी कि Subsidy दी जाएगी उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। और इसी के साथ साथ रोड टैक्स और रजिस्ट्रेशन फीस को भी नील कर दिया जाएगा जो भी इस प्रकार के इलेक्ट्रिक वाहन उत्तर प्रदेश में खरीदेगा। तो दोस्तों, काफी समय से ये देखा जा रहा था, जो एनसीआर के लोग हैं वो काफी समय से ये प्लान कर रहे थे कि भाई इलेक्ट्रिक वाहन खरीदा जाए, अगर उत्तर प्रदेश में भी Subsidy लागू हो जाए, रोड टैक्स में छूट मिल जाए। काफी लोग क्या था कि भाई रिलेटिव अगर उनके दिल्ली में रहते हैं तो दिल्ली से रजिस्ट्रेशन करा रहे थे ताकि Subsidy मिल जाए, रोड टैक्स में छूट मिल जाए, थोड़ा व्हीकल सस्ता हो जाए। तो दोस्तों, आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरा telegram Channel का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि उसको भी एक्टिव यानी कि सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो जल्दी ही मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद।